हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है और आप सभी के काम की है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत के तुरंत आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए तो आज हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश b.ed entrance exam 2023 की बेस्ट बुक के बारे में। ये जो बुक है वो चक्षु पब्लिकेशन की है। ये आपको स्टडी गाइड बुक मिल जाएगी जिसमें आपको सत्ताईस से ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न, साथ ही साथ आपको छह सॉल्व पेपर भी मिल जाएंगे दो हज़ार सत्रह से लेकर के दो हज़ार बाईस तक के किस प्रकार से पेपर आते हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ ये बुक कैसी है। आप यहाँ पर देख लीजिए, सब कुछ बताया गया है किस पेपर में कितने आते हैं, विषय सूची भी आपको यहाँ पर सारी चीजें दे दी गई हैं। पूरा एकदम सिलेबस के अकॉर्डिंग ये जो स्टडी गाइड है वो आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ इसमें छह जो है सॉल्व पेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। ये जो बुक है किसी भी बुक स्टोर पर आप आसानी से पा सकते हो। साथ ही साथ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई, आप वहां से भी जाकर इनको आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो। बाकी साथ ही साथ स्क्रीन पर आपको दो बुक और दिख रही होंगी, एक तो उत्तर प्रदेश बीएड कला वर्ग की स्टडी गाइड, उत्तर प्रदेश बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा दो हज़ार तेईस कला वर्ग के लिए सामान्य ज्ञान, Hindi, सामान्य अभिरुचि और कला वर्ग के भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी बुक, जिसमें उनतालीस सौ से ज्यादा आपको बहुविकल्पीय प्रश्न भी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले हम बात करने वाले b.ed entrance exam को लेकर के, जिसका नोटिफिकेशन आज जो है जारी कर दिया जाएगा शाम तक। जैसे नोटिफिकेशन आता है आप सभी लोगों को सबसे पहले इस चैनल पर आपको सूचना दे दी जाएगी। पूरा का पूरा कार्यक्रम जो है यहां पर बीयू यानी बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी ने जारी कर दिया है। एक फरवरी यानी कि आज जो है आप लोगों का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा और दस फरवरी से आप लोग जो है अपना एग्जाम फॉर्म जो है भरना स्टार्ट कर चुके होंगे। रिटन टेस्ट आपका बीस से पच्चीस अप्रैल के बीच में होगा, यानी पूरा का पूरा कार्यक्रम यहां पर इन्होंने बता दिया है। और जो आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा पच्चीस से तीस मई के बीच में होगा और काउंसलिंग आपका एक से पच्चीस जून तक चलेगी और आपका जो एकेडमिक सेशन है वो आप लोगों का स्टार्ट हो जाएगा एक जुलाई से। अगर इसमें कोई दिक्कतें नहीं, यानी कोई रिजल्ट नहीं फंसा, कुछ नहीं फंसा, अगर डेट बढ़ती नहीं है तो आपका जो सेशन है वो एक जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल के लिए कार्यक्रम जारी कर दिया गया है, नोटिफिकेशन आज जो है आपका जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, अगर आपको नोटिफिकेशन के बारे में सारी सूचना चाहिए तो आपको इस चैनल को तुरंत के तुरंत सब्सक्राइब करना होगा, ताकि जैसे ही नोटिफिकेशन आए आपको तुरंत इस चैनल के माध्यम से इंफॉर्मेशन मिल जाए। चलिए देखते हैं आगे की तरफ। अगली जो यहां पर बड़ी अपडेट है वो है पांच हजार योग शिक्षकों की भर्ती में अड़ंगा। आपको हम यहां पर बता दें कि पांच हजार पदों पर भर्ती होने वाली थी, जिसमें जो है किसी ना किसी कारण से इसमें अड़ंगा लग चुका है और भर्ती ये फंसती हुई नजर आ रही है। यहां पर लिखा है कि प्रदेश के एडेड एवं राजकीय इंटर कॉलेजों में पांच हजार योग शिक्षकों की भर्ती के प्रस्ताव से जुड़ी फाइल पर वित्त विभाग की तमाम आपत्तियों की वजह से यह प्रस्ताव फिलहाल ठंडे बस्ते में जाता दिख रहा है। करीब चार माह पूर्व माध्यमिक शिक्षा विभाग की ओर से यह प्रस्ताव शासन को भेजा गया था। प्रस्ताव पर शीघ्र निर्णय लेने का अनुरोध किया गया था, परंतु शासन में वित्त की ओर से कई आपत्तियों के साथ अब यह फाइल वापस लौट आई है। महत्वपूर्ण यह है कि इस मुद्दे पर माध्यमिक शिक्षा विभाग का कोई जिम्मेदार कुछ बोलने को तैयार नहीं है। माध्यमिक शिक्षा विभाग द्वारा भेजे गए प्रस्ताव में दो बिंदुओं पर निर्णय लिया निर्णय लेने का अनुरोध किया गया था। पहले बिंदु का प्रस्ताव यह था कि एडेड और राजकीय इंटर कॉलेजों में संविदा पर एक एक योग्य शिक्षक की बहाली करने की अनुमति दी जाए, जबकि दूसरे बिंदु प्रस्ताव किया गया था कि जिन स्कूलों में पहले से खेल और शारीरिक शिक्षक हैं, जहां नहीं है वहां शारीरिक रूप से दक्ष जिस शिक्षक को खेल व शारीरिक शिक्षा की जिम्मेदारी दी गई है उन्हें ही योग का सर्टिफिकेट कोर्स कराकर योग शिक्षक का जिम्मा दिया जाए। तो यहाँ पर जो चीजें हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर यह भी कहा गया था कि योग शिक्षक भर्ती का वादा भी था। योगी टू सरकार बनने के बाद नई सरकार में प्रदेश के सभी इंटर व राजकीय इंटर कॉलेजों में योग शिक्षक भर्ती किए जाने का निर्णय किया गया था। तब अधिकारियों ने आश्वस्त किया था कि तीन माह के भीतर योग शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया पूरी कर लिया जाएगा, लेकिन ये भर्ती जो है फंसती नजर आ रही है। हालांकि कहने का मतलब यह है कि ऐसा लग रहा है कि उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती ही जो कराने की मूड नहीं है किसी का, क्योंकि जो भर्तियां हैं वो सारी की सारी भर्तियां लटकी हुई हैं। हर एक भर्ती कोई भी आप उठाकर देख लो, टीजीटी पीजीटी उठाकर देख लो, उसका डेट नहीं आ रहा है। ये भर्ती देख लीजिए, एडेड जूनियर भर्ती का पेपर हुए, रिजल्ट हुए, पता नहीं कितना समय हो गया, उसकी भी ज्वाइनिंग की कोई बात नहीं हो रही है। यानी जितनी भी भर्तियां हो रही हैं वो सब फंसती हुई ही नजर आ रही है। जैसे लग रहा है कि उत्तर प्रदेश में जो है शिक्षक भर्ती की थोड़ी सी भी जरूरत नहीं है, ऐसा इन लोगों के जो रिएक्ट है उसको देखकर लग रहा है। ठीक है, चलिए फिलहाल के लिए हम आगे अपडेट देख लेते हैं। आप लोगों को जो अपडेट अच्छी लगा करे उसकी स्क्रीनशॉट ले लिया करिए, आप ध्यान से पढ़ा करिए। यहां पर लिखा है कि Sanskrit स्कूलों में संविदा पर 2000 शिक्षक भर्ती होंगे, तो 2000 शिक्षक भर्ती होंगे, इसका आदेश भी जारी कर दिया गया है और वो भी Sanskrit शिक्षक के। यहां बताया गया कि यूपी के Sanskrit स्कूलों में जल्दी संविदा पर 2000 शिक्षक भर्ती किए जाएंगे। इसके साथ ही दो वर्ष पूर्व संविदा पर भर्ती किए गए 440 शिक्षकों की सेवा का भी नवीनीकरण किया जाएगा। भर्ती व नवीनीकरण प्रक्रिया पूरी होने के बाद प्रदेश के Sanskrit विद्यालयों में शिक्षकों की कमी दूर हो सकेगी। माध्यमिक शिक्षा विभाग ने संविदा पर शिक्षकों की भर्ती के लिए भर्ती किए जाने एवं पहले से संविदा पर कार्य कार्य कर रहे शिक्षकों की सेवा का नवीनीकरण किए जाने का प्रस्ताव शासन को भेज दिया है। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि 2000 शिक्षकों की भर्ती होगी, लेकिन ये जो भर्ती होगी वो संविदा पर होगी और 1990 से जो है Sanskrit स्कूलों में कोई भी भर्ती नहीं हुई है। यानी मान के चलिए कि पूरे जो है 33 साल बाद जो है शिक्षकों की भर्ती होने जा रही है, वो भी संविदा के पदों पर। ठीक है, चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली अपडेट जो है वो टीजीटी 2011 को लेकर के है। जीव विज्ञान के साक्षात्कार को कोर्ट जाएंगे अभ्यर्थी, यानी आप सोच सकते हो तकरीबन 12-13 साल इस भर्ती को हो गया और अभी भी ये भर्ती जो है वो फाइनल नहीं हुई है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि जीव विज्ञान के साक्षात्कार को कोर्ट जाएंगे अभ्यर्थी। यहाँ बताया गया कि अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के लिए वर्ष 2011 की जीव विज्ञान विषय की प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी भर्ती अब साक्षात्कार की मांग को लेकर हाईकोर्ट पहुंचेगी। इससे पहले अभ्यर्थियों ने विज्ञापन जारी होने के पांच वर्ष बाद कराई गई परीक्षा का परिणाम पांच वर्ष से ज्यादा समय तक घोषित नहीं किए जाने पर याचिका लगाई थी। इसके बाद हाई कोर्ट के आदेश पर 8 जनवरी 2023 को उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने परिणाम घोषित किए, लेकिन साक्षात्कार की तिथि घोषित नहीं की। आप यहां पर देख सकते हैं। और जो यहाँ मेन चीज है वो मैं आपको बता दूं, जो अपडेट यहां पर मेन है, सदस्य नहीं होने से चयन बोर्ड ने साक्षात्कार कराने से इनकार कर दिया है। यानी कि आप देख सकते हैं, आपको पता भी होगा, मैंने कई बार वीडियो में बताया भी है और आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में मेंबर नहीं है और मेंबर ना होने के कारण यहां पर रिजल्ट तो जारी कर दिया गया, बस इंटरव्यू की बात जो है यहां पर नहीं की जा रही है। और हाई कोर्ट के आदेश पर जो है इसका लिखित परीक्षा का परिणाम भी घोषित किया गया था, यानी अपने मन से इन्होंने परिणाम भी घोषित नहीं किया था। ठीक है, यहां पर यह बताया गया है कि टीजीटी जीव विज्ञान 2011 संघर्ष मोर्चा के अध्यक्ष जितेंद्र यादव ने बताया कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने वर्तमान में कोई सदस्य नहीं होने से साक्षात्कार कराए जाने से इनकार कर दिया है। चयन बोर्ड ने पूर्व की याचिका के सापेक्ष हाई कोर्ट के आदेश पर लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित कर अनुपालन आख्या दाखिल कर दी है। ऐसे में अब साक्षात्कार कराए जाने की मांग को लेकर याचिका जल्द दाखिल कर दी जाएगी। यानी कि अब छात्र जो हैं इंटरव्यू के लिए जो है कोर्ट जाने वाले हैं और साक्षात्कार के लिए वहां पर मांग करेंगे। ठीक है, ये चीज आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पर और भी अपडेट है, इनको भी हम देखते हैं। लिखा है कि पांच विभागों में पंद्रह पदों पर भर्ती होगी। आवेदन कल से uppsc से अपडेट है जिसमें यह बताया गया है कि पांच विभाग हैं और उसमें कुल पंद्रह पद हैं और उनका जो आवेदन है वो कल से स्टार्ट कर दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से पांच विभागों में पंद्रह पदों पर भर्ती होगी। इसके लिए दो फरवरी से ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। आवेदन करने वाले करने वाले दो मार्च तक फीस जमा करा सकेंगे। उसके बाद छह मार्च तक आवेदन सबमिट किया जा सकेगा। uppsc के सचिव ने इस चीज के बारे में बताया, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, पंद्रह पद पर भर्ती होगी, पांच विभाग हैं, uppsc से भर्ती आई है, आवेदन आपका कल से स्टार्ट हो जाएगा। चलिए अगली अपडेट, वही अपडेट जो है अलग भी लिखी है तो वही है सेम चीज, तो इसको पढ़ने की इतनी ज्यादा आवश्यक नहीं है। बाकी एक अपडेट और छोटी सी है, इसको भी आप देख लीजिए। कांस्टेबल भर्ती में अपर सचिव रिकॉर्ड सहित तलब। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कांस्टेबल भर्ती 2015 के ओबीसी अभ्यर्थियों की नियुक्ति को लेकर दाखिल याचिका में जवाबी हलफनामा दाखिल न कर पाने पर पुलिस भर्ती बोर्ड के अपर सचिव भर्ती को रिकॉर्ड के साथ तलब किया है। यह आदेश न्यायमूर्ति विवेक चौधरी ने पुलिस भर्ती 2015 के ओबीसी अभ्यर्थी अभय कुमार वर्मा की याचिका पर अधिवक्ता सुनील यादव को सुनकर दिया है। तो ये चीज भी आप देख सकते हैं कि 2015 की भर्ती भी कोर्ट में चल रही है और ऐसे में जो यहाँ पर हैं जो अपर सचिव हैं उनको जो है रिकॉर्ड सहित जो है यहाँ पर तलब किया गया है। एक अपडेट और देख लीजिए यहाँ पर आज के न्यूज़पेपर में इंपॉर्टेंट है। परिचालक भर्ती में एक पद पर डेढ़ सौ दावेदार, यानी जो परिचालक की भर्ती चल रही थी, हमने आपको बताया था कि तकरीबन नौ दस जिले में जो है भर्ती चल रही है, वहां पर जो फॉर्म भरे गए हैं तो वहां पर एक डाटा निकल कर आया है कि एक पद के लिए डेढ़ सौ दावेदार जो है यहाँ पर हैं। बताया गया कि रोडवेज प्रयागराज परिक्षेत्र में परिचालकों की भर्ती के लिए बड़े पैमाने पर आवेदन हुए हैं। ऑनलाइन आवेदन में दिक्कतें आई, इसके बावजूद प्रयागराज परिक्षेत्र में दो सौ पैंसठ पदों के लिए उनतालीस हजार आठ सौ पचासी अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। परिचालक भर्ती के लिए न्यूनतम शैक्षिक योग्यता इंटरमीडिएट निर्धारित है। अब बेरोजगारी का आलम यह है कि आवेदन करने वाले सत्तर फीसदी से अधिक ग्रेजुएट हैं। कोई एमए की है तो किसी ने डिप्लोमा लिया हुआ है। बहुत सारे युवाओं का कहना है कि वह आवेदन नहीं कर सके, ऐसे में तारीख बढ़ा जाए तो उन्हें भी भर्ती में शामिल होने का मौका मिला। यानी यहाँ तक कि इतने सारा कंपटीशन होने के बावजूद भी छात्र ये कह रहे हैं कि अभी डेट अगर बढ़ा दिया जाए तो हम लोग भी और आवेदन कर देंगे। तो इस तरीके से बेरोजगारी है कि यहाँ पर जो इंटरमीडिएट की जो योग्यता है उसके लिए लोग एमए यानी मास्टर्स किए हुए लोग भी जो है फॉर्म डाल रहे हैं। कंफर्म है यहाँ तक। चलिए तो फिलहाल यहाँ तक इतनी सारी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।